Hello everyone, welcome to CUET Adda247। My name is Aman Mehta और आज हम बात करने वाले हैं उन बच्चों से जो बच्चे अभी अभी प्यार से एकदम इलेवेंथ पास करके ट्वेल्थ तक पहुंचे हैं। तो बेटा आज हम बात करेंगे आपके फ्यूचर की, क्योंकि हमें Commerce में सिखाया जाता है कि भैया फ्यूचर की चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रख के चलो ताकि उसकी हम प्लानिंग कर सकें, उसके लिए हम प्रोविजंस बना सकें। तो हम तो एक्सपर्ट हैं भाई, Commerce वाले हैं, तो इसलिए आज आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेकर आया हूं जिसके अंदर आपको पता चलेगा कि आपके फ्यूचर में जो आपको entrance exam देना है वो आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है और उसको किस तरह से डील कर सकते हैं हम जब हम class 12th में हैं। तो साथ साथ करेंगे, सब कुछ पढ़ेंगे और नो डाउट हमारा class 12 हमारी प्रायोरिटी रहेगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। एंड uh, सबसे पहली बात करेंगे हम class 12th में हम क्या क्या पढ़ते हैं, ठीक है। सबसे पहली चीज़ वही है क्योंकि हमारी प्रायोरिटी ही वही है। तो भाई class 12 के अंदर हम accountancy, business studies, economics, mathematics, English या हिंदी या फिर इंफॉर्मेशन प्रैक्टिसेस या फिर फिजिकल एजुकेशन भी हो सकता है ऑप्शन ऑप्शन में। तो आप ये सारे क्या कहते हैं सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं, ठीक है। तो अगर हम देखें तो भाई ऊपर के तीन तो हंड्रेड परसेंट आप पढ़ ही रहे होंगे और एक लैंग्वेज जरूर पढ़ रहे होंगे, ठीक। तो हमारी पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए भाई ट्वेल्थ क्लास के अंदर हम जो पढ़ रहे हैं वो बहुत ही अच्छे से पढ़े, क्योंकि नॉलेज जो होती है वो हमें हर मुसीबत से बाहर निकालती है, चाहे कुछ भी हो। अगर आपको आपके बेसिक क्लियर्स हैं तो भाई वहां पर कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली हंड्रेड एंड वन परसेंट, ठीक है। तो अब आप जब Commerce ले रहे थे टेंथ के बाद ही, तब आपके मन में होगा यार मैं ये बन जाऊंगा, मैं वो बन जाऊंगा, मेरा ये सपना है, मेरा वो सपना है, सब कुछ सोचा होगा। लेकिन सबसे पहली चीज इलेवन ट्वेल्थ के अंदर इन सब्जेक्ट से होकर ही आपको भाई सफलता मिलेगी। अगर आप इसको अच्छे से नहीं पढ़ेंगे तो आपको आगे आने वाले टाइम में बहुत दिक्कतें देखनी पड़ेंगी, ठीक है। तो आपने सोचा होगा एक अच्छा कॉलेज मिलेगा या मैं जो भी करूंगा वो सारी चीजें, कोई कोर्स होगा पर्टिकुलर उसके बारे में आप सोचते होंगे, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं भाई कोर्सेज की, तो कोर्सेज तो यहाँ पे है ही, बैचलर ऑफ इकोनॉमिक्स है, बैचलर ऑफ Commerce यानी बीकॉम जिसको आप प्यार से बोलते हो, bachelor of accounting and finance है, bachelor of commerce in banking and insurance है, bachelor of commerce in financial market है, और और क्या है भाई <clears throat> bachelor in statistics है या फिर स्टैटिस्टिक्स ऑनर्स जिसको हम बोल सकते हैं, bachelor of business administration BBA, ठीक है, बीकॉम, बीकॉम ऑनर्स, हर एक चीज़ जो भी आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। और भी बहुत सारे ऐसे कोर्सेज होंगे जो आप करना चाह रहे होंगे। तो मैंने एक थोड़ा सा कुछ लिस्ट आपके सामने रखी कि ये कोर्सेज हैं। सर कोर्सेज तो हम देख लेंगे, अपनी इंटरेस्ट के हिसाब से समझ लेंगे कि हमें क्या करना है, लेकिन सर एक अच्छा कॉलेज मिलना चाहिए सर, तभी आएगा मजा। क्योंकि जो अच्छे कॉलेजेस में पढ़ते हैं उनकी सराउंडिंग अच्छी होती है, सराउंडिंग अच्छी होती है तो वो और अच्छा करके निकलते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि भाई जो क्या कहते हैं एवरेज कॉलेजेस से निकलता है वो कुछ नहीं कर रहे हैं, वो भी बहुत कुछ कर रहे हैं अपनी लाइफ में। लेकिन जब हमें एक सराउंडिंग अच्छी मिल जाती है ना, तो हमारे क्या कहते हैं जो प्रोडक्टिविटी है उस पर क्या कहते हैं और ज़्यादा वो बूस्टअप हो जाती है। तो इसलिए एक अच्छे कोर्स के साथ साथ एक अच्छा कॉलेज मिलना बहुत ज़रूरी है। और कॉलेजेस अगर हम बात करें तो भाई बहुत ज़्यादा सोचना पड़ता है कि हम कौन से कॉलेज में जाएं, क्या करें, कैसे करें। तो कुछ लिस्ट भी है आपके सामने, जैसे Shri Ram college of commerce जिसको आप एस आर सी सी बोलते हैं, lady Shri Ram college, Hindu college, Hansraj college, Kirorimal college, ऐसे लिस्ट है, बहुत बड़ी लिस्ट है और बहुत सारे कॉलेजेस हैं जो आप मतलब जिसका ड्रीम करते हैं, ठीक। तो उन कॉलेजेस में जाने के लिए भाई अब क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, किस तरह से करना चाहिए। सबसे पहली चीज़, आपकी twelfth class knowledge wise, marks wise बहुत अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। <clears throat> तो नॉलेज तो इतनी भरपूर मात्रा में होनी चाहिए आपके पास कि आप कोई भी entrance exam दे, कुछ भी करें, उसमें आप कभी भी इस वजह से ना रह जाएं कि भाई आपको ट्वेल्थ में कुछ नहीं आता था या आपने ट्वेल्थ में कोई कमी छोड़ दी थी, ठीक है। तो पहली स्ट्रेटजी तो हमारी यही रहेगी किसी भी कॉलेज में जाने के लिए कि ट्वेल्थ क्लास को अच्छे से पढ़ेंगे, ओके। फिर अगर हम बात करते हैं कि एडमिशन लेने, तो भाई एडमिशन जो हो रहे हैं अब वो बेटा किस तरह से हो रहे हैं, वो हो रहे हैं admission is through CUET UG exam, ठीक है। तो बेटा सीयूईटी एक नाम का एग्जाम है, वो आपको देना पड़ेगा। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं और आपने पहली बार अभी ट्वेल्थ में आया, तो अगर आपने पहली बार सीयूईटी का नाम सुना है तो मैं आपको बता देता हूँ, सीयूईटी यूजी, यूजी मतलब अंडर ग्रेजुएट एग्जाम, ठीक है, अंडर ग्रेजुएट जो आपका कोर्स है वो आपको करना पड़ेगा। अब इस सीयूईटी एग्जाम के लिए आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है? सबसे पहली बात, आपकी ट्वेल्थ पास आउट होनी चाहिए आप, ठीक है, <clears throat> कोई भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, ठीक। Appeared in CUET for same subject as chosen in class twelfth. और आप जब CUET exam देंगे तो आप क्या करोगे बेटा, जो class 12th के अंदर जो भी आपको मैंने सब्जेक्ट्स दिखाए हैं वो उनको चूज करना पड़ेगा आपको और उनमें उसके लिए एग्जाम देना पड़ेगा। यानी सब्जेक्ट्स क्या हैं सीयूईटी में, वही सब्जेक्ट्स हैं जो आपने ट्वेल्थ क्लास में पढ़े हैं। हाँ, कुछ एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स हैं उसके बारे में अभी मैं बात करूंगा, ठीक। सबसे पहले क्वेश्चन उठता है कि सर सीयूईटी क्या है, थोड़ा अच्छे से बता दो। तो बेटा सीयूईटी की फुल फॉर्म होती है कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, ठीक है, common university entrance test. Sir मतलब फुल फॉर्म नहीं पूछी थी, थोड़ा मतलब भी बताओ। तो बेटा देखो, ये जो सीयूईटी का एग्जाम है इसको पहले हम बोलते थे central universities common entrance test, यानी सीयूसीईटी, ठीक है, is an all India test. ये क्या है बेटा, एक ऑल इंडिया टेस्ट है, being organised by national testing agencies, ठीक है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है वो ये कंडक्ट करवाती है, एनटीए जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं, बहुत फेमस है, for admission to various under under graduate, integrated, post graduate, diploma, certification certification courses. तो भाई इंटीग्रेटेड कोर्स हो, पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स हो, अंडर ग्रेजुएट कोर्स हो, डिप्लोमा कोर्स हो, कुछ भी हो, उसके लिए क्या कहते हैं एनटीए सीयूईटी करवाती है, ठीक है, एंड रिसर्च प्रोग्राम ऑल्सो, ठीक। इन 45 सेंट्रल यूनिवर्सिटी, बेटा 45 यूनिवर्सिटी इंडिया की जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटी, उनके लिए ये करवाती है।
It is also accepted by number of other state universities. और सीयूईटी को कौन और एक्सेप्ट करता है भाई? स्टेट यूनिवर्सिटी भी एक्सेप्ट करती हैं बहुत सारी, एंड डीम्ड यूनिवर्सिटीज, ठीक है। तो ये होता है भाई एक ऐसा एग्जाम जो ऑल इंडिया लेवल पे होता है, एनटीए उसको कंडक्ट करवाता है। 45 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज उसको एक्सेप्ट कर रही हैं, बहुत सारी स्टेट यूनिवर्सिटी एक्सेप्ट, एक्सेप्ट कर रही हैं और डीम्ड यूनिवर्सिटीज। तो आपको एक बात समझ में आ गई कि भाई सीयूईटी अगर इंडिया में आपको कहीं पढ़ाई करनी है तो सीयूईटी से तो बच के नहीं जा सकते। CUET one of the entrance exam जो आपको आपका ड्रीम कॉलेज दिलाता है, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आई। सर आप कुछ सब्जेक्ट के बारे में बताते हैं कि इसमें कुछ सब्जेक्ट्स होते हैं। हाँ बेटा, उसके बारे में भी बात करते हैं। तो भाई पहले बता रहा हूं मैं आपको जीटी, जिसको हम बोलते हैं जनरल टेस्ट प्लस लैंग्वेज, फिर कुछ मेजर Commerce के सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको देने पड़ते हैं। अब अल्टीमेटली देखो गेम क्या है, गेम ये है कि आपके तीन सेक्शंस हैं, सेक्शन 1, सेक्शन 2, सेक्शन 3। सेक्शन 1 के अंदर बेटा आपका और सेक्शन 2 और सेक्शन 3, देख इसमें क्या है भाई, आपको कुल मिला के इन तीनों सेक्शंस के अंदर जनरल टेस्ट देना पड़ जाएगा, जिसके अंदर आपको क्या करना है बेटा, जिसके अंदर आपको रीजनिंग पढ़नी है। सर ये तो हमारी class 12 में नहीं था। हाँ बेटा रीजनिंग नहीं था, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जिसको क्वांट बोलते हैं शॉर्ट में, और करंट अफेयर्स बेटा, ये तीन सब्जेक्ट मिला करके जनरल टेस्ट बनता है, ठीक। ये तीन चीजें आती हैं तब जाके जनरल टेस्ट का एक एग्जाम होता है। फिर लैंग्वेज की बात करते हैं, क्योंकि लैंग्वेज भी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं जो मांगती हैं। तो लैंग्वेजेस के बारे में बात करें बेटा तो हिंदी, इंग्लिश है, जो भी सत्रह लैंग्वेजेस है जहां तक मुझे याद है, जो आपने पढ़ी हुई हैं उनमें आप क्या कहते हैं चूज कर सकते हैं और लैंग्वेज का भी एक एग्जाम दे सकते हैं। और आपको क्या करना पड़ेगा बेटा, तीन डोमेन एग्जाम, डोमेन एग्जाम वो एग्जाम होते हैं जो आपने class 12 में सब्जेक्ट लिए हैं वो करना ही पड़ेगा, ठीक है। जैसे अकाउंटेंसी बहुत सारे बच्चे पढ़ते हैं, बिजनेस स्टडीज है, इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस इकोनॉमिक्स है, इंफॉर्मेशन प्रैक्टिसेस है, मैथमेटिक्स है, अप्लाइड मैथमेटिक्स है, और कई बच्चे एंटरप्रेन्योरशिप भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो सर मतलब समझ में नहीं आया, आप कह रहे थे कि जो हमारे ट्वेल्थ के सब्जेक्ट हैं वो चुन, चुनते हैं हम, वो सिलेक्ट करते हैं। तो बेटा देखो बात क्या है, it depends university to university, college to college. आप किस कॉलेज में जाना चाहते हैं, आप आपका जो कॉलेज है वो आपसे क्या डिमांड कर रहा है। वो कहता है कि भाई जनरल टेस्ट चाहिए ही चाहिए और तीन डोमेन है, दो डोमेन दे दो, ये सीयूईटी के एग्जाम दे दो। जब सीयूईटी का एग्जाम दो तो एक जनरल टेस्ट देख लेना और इनमें से कोई दो डोमेन ले लेना। अब वो डिपेंड करता है ना, आप श्री राम कॉलेज में जाना चाहते हैं, करोड़ीमल कॉलेज में जाना चाहते हैं, जाकिर हुसैन कॉलेज में जाना चाहते हैं, वो डिपेंड करता है। तो बेस्ट क्या होता है, बेस्ट तो यही होता है कि आप जनरल टेस्ट दे दो, लैंग्वेज दे दो एक, और तीन डोमेन दे दो, ऑलमोस्ट आप सारी की सारी इंडिया में जितनी भी यूनिवर्सिटीज हैं उनको टारगेट कर पाएंगे।
ठीक है। और हम भी यही एडवाइस देते हैं कि भाई आप तीन डोमेन, एक जीटी और एक लैंग्वेज को पकड़ के चलो। उसको, उसको क्या कहते हैं, जब आप सीयूईटी का फॉर्म फिल करें उनको टिक कर दो कि भाई हम ये एग्जाम देंगे। सीयूईटी किसी चीज़ के लिए मना नहीं करता, सीयूईटी की कोई भी गाइडलाइंस नहीं है जो मना करे आपको ये नहीं करना। आप सीयूईटी का फॉर्म भरेंगे, लेकिन आप जिस यूनिवर्सिटी को, जिस कॉलेज को टारगेट कर रहे हैं उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के हिसाब से करेंगे। तो हर यूनिवर्सिटी कम से कम दो तीन डोमेन मांग ही लेती है, जीटी या लैंग्वेज ले या ना ले। कई जीटी मांगते हैं और लैंग्वेज मांगते हैं, कहते हैं भाई डोमेन मत दो। तो आप अगर ये कॉम्बिनेशन बनाओगे जीटी, इंग्लिश और इनमें से कोई भी तीन डोमेन जो आपकी class 12 में थे, that is enough, ठीक है। तो आपको पूरा ज्ञान दे दिया जहां तक मुझे लगता है एक इनिशियल स्टेज पे जो आपको बताना चाहिए सीयूईटी के बारे में, और ये ट्वेल्थ के साथ साथ हो सकता है। सर कैसे करेंगे बेटा? सबसे पहली चीज तो यही है कि आप अकाउंटेंसी, आप बिजनेस स्टडीज, इकोनॉमिक्स जो मेन आपके Commerce के सब्जेक्ट है वो तो पढ़ ही रहे हो, तो उसको क्यों ना अच्छे से पढ़ा जाए, उसको बहुत अच्छे से पढ़ो, उसको समझो, और वो चीजें आपका बहुत बड़ा पोर्शन जो ट्वेल्थ क्लास में आप पढ़ रहे हो वो सेम एज it is क्या कहते हैं सीयूईटी के एग्जाम में आता है, ठीक है। और जीटी और इंग्लिश, इंग्लिश या हिंदी जो भी लैंग्वेज आपकी है, देखो इंग्लिश के अंदर हिंदी के अंदर बहुत डेप्थ है, एज अ लैंग्वेज पढ़ाया जा रहा है, तो उसके लिए क्या कहते हैं आपको बहुत मेहनत लगेगी, और आपको जर्नल टेस्ट के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगेगी, क्योंकि ये तीनों ही चीज़ें आपने ट्वेल्थ क्लास में कहीं पे भी नहीं पढ़ी हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हमें समझ में आ रही है, और ये, ये तो है, ये तो आपको हम पढ़ाई, पढ़ाई देंगे साथ साथ, तो इसकी टेंशन नहीं है, हमें टेंशन जीटी और लैंग्वेजेस की है। तो इसके लिए एक समाधान आपको मैं देता हूं जो आपको बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, और वो क्या है बेटा, अब भी 2024 के लिए जो 2024 में बच्चे पढ़ने वाले हैं, जो एग्जाम देने वाले हैं सीयूईटी का, जो अभी अभी ट्वेल्थ क्लास में आए हैं, जो अभी अभी क्या बेटा, अभी अभी ट्वेल्थ क्लास में आए हैं, वो 2024 का CUET exam देंगे। तो सर अब भी तैयारी क्यों करें बेटा? आपके लिए जो कोर्स मैं बता रहा हूं, जो Adda247 आपको ऑफर करता है, वो आपको ट्वेल्थ क्लास भी पढ़ा रहा है और साथ साथ आपको सीयूईटी की भी प्रिपरेशन कराएगा। तो एक इंटीग्रेटेड कोर्स मैं आपको बताने वाला हूं जिसको हम महापैक बोलते हैं, जिसकी वैलिडिटी तेरह महीने की है, यानी आपका जो ट्वेल्थ क्लास का एग्जाम है वो खत्म हो जाएगा, फिर सीयूईटी तक आपको हम साथ रखेंगे और ट्वेल्थ क्लास को पूरी प्रिपेयर कराएंगे, ट्वेल्थ का कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ने वाले। और उसके आगे हम क्या करेंगे बेटा, एक स्मार्ट पैटर्न के हिसाब से आपको चीज़ें समझाते हुए चले जाएंगे, ताकि आपको पता हो कि भाई हम सीयूईटी में भी क्या करने वाले हैं, और ट्वेल्थ क्लास तो हम फोड़ ही देंगे, डोंट वरी एट ऑल, ठीक है। तो भाई ये तेरह महीने तक की वैलिडिटी है आपकी, इसके अंदर ट्वेल्थ क्लास का टाइम पूरा आप आराम से बिता पाओगे, अच्छे से पढ़ पाओगे, हमारे साथ प्रिपरेशन कर पाओगे। और उसके बाद भी अगर आप थर्टीन मंथ्स अगर यहाँ से भी देखते हैं तो आपका सीयूईटी का एग्जाम भी हो जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। अगर हम बात करें महापैक की, तो महापैक के फीचर्स क्या हैं? सबसे पहली चीज क्या है कि अगर आप महापैक ले लेते हैं तो आगे आने वाले जितने भी सीयूईटी के एग्जाम, जितने भी सीयूईटी के बैचेस अड्डा 24/7 लाएगा वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे, without any charges, without any charges, ठीक है। जब तक कि सीयूईटी का एग्जाम नहीं होता, जितने भी कोर्सेज आएंगे, और मैं आपको गारंटी दे रहा हूं कि इतने सारे कोर्सेज आते हैं, इतने सारे प्रैक्टिस कोर्सेज आते हैं जिसको आप मतलब एक बैच खत्म होने के बाद ये तो आपका चलता ही रहेगा, साथ साथ आपको और प्रैक्टिस सेशन मिलेंगे, रिवीजन क्या कहते हैं सेशन मिलेंगे, रिवीजन बैचेज आएंगे, तो उसको आप बिल्कुल भी ना छोड़ें, ठीक है। लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस होंगी, लाइव डाउट क्लियरिंग सेशंस होंगे, फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी हम आपको कराएंगे, चैप्टर वाइज टेस्ट भी आपको कराएंगे, डेली प्रैक्टिस और पीडीएफ क्लासेस, नोट सब कुछ मिलेगा, कंप्लीट स्टडी मटेरियल आपको ई बुक और टेक्स्ट बुक यहाँ से मिल जाएगी। आपको यहाँ पे रेगुलर मेंटरशिप और गाइडेंस भी मिलेंगी। और कोर्स तो भाई जो कोर्स की फीस है वो अफोर्डेबल ही है, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा टेन थाउजेंड समथिंग है। और इसके लिए आपको भाई एक कोड लगाना है जिससे आपकी जो, जो आपका अमाउंट है ये कम हो जाएगा, ठीक है। ये आपको मैक्सिमम डिस्काउंट दिलाएगा, मैक्सिमम डिस्काउंट। सर ये तो बहुत ज़्यादा लग रहा है, बेटा बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं है। अगर आप कहीं कोचिंग भी लेते हैं, कहीं आप कोचिंग लेते हैं ट्वेल्थ क्लास की, तो वहां पर आप वन थाउजेंड पर सब्जेक्ट तो देंगे, पर सब्जेक्ट वन थाउजेंड तो देंगे ही। यहां पर आपको accountancy, accountancy, business studies, economics, mathematics, general test और English लैंग्वेज, Hindi Language सब कुछ मिल रहा है। और अगर हम 10 महीने की भी बात करते हैं, यहाँ पे तो 13 मंथ है, 10 महीने की भी बात करते हैं, अगर हम 10 महीने भी पढ़ाते तब भी आपको 1000 ही कॉस्ट आती। तो 13 मंथ पढ़ा रहे हैं तो बेटा आपकी जो कॉस्ट है वो 1000 से भी कम है। और उस 1000 से भी कम फीस के अंदर पर मंथ की बात अगर हम करें, उसके अंदर एक नहीं, दो नहीं, कम से कम 7-8 टीचर आपको इतने सारे सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं। तो इससे ज़्यादा अफोर्डेबल पूरी मार्केट में आप कहीं पे भी जा करके देख लो, कहीं पे भी आपको इससे अफोर्डेबल, इससे इससे बढ़िया वैल्यू वाला कोर्स नहीं मिलने वाला। तो अभी से आप अपने ये समझिए कि सीयूईटी की, सीयूईटी 2024 की तैयारी तो आपकी हो जाएगी, लेकिन आपको, आपको क्या करना है, आपकी ट्वेल्थ की भी तैयारी करनी है, और ट्वेल्थ की तैयारी भी बहुत ही ज़बरदस्त होगी, क्योंकि हमारा प्राइमरी फोकस आपका ट्वेल्थ का है, लेकिन साथ साथ आपको CUET 2024 की जानकारी देते रहेंगे। और जैसे ही आपकी ट्वेल्थ होगी, जैसे ही आपका सीयूईटी का एग्जाम पास आएगा, हमारी इंटेंसिटी CUET 2024 के लिए इतनी बढ़ जाएगी। और ये जो प्लेटफॉर्म आप अभी देख रहे हैं, ये इंडिया का नंबर वन प्लेटफॉर्म है, जो जहां पर सबसे ज़्यादा बच्चे सीयूईटी के लिए हमसे जुड़ते हैं, चाहे वो यूट्यूब चैनल हो, चाहे वो हमारी पेड क्लासेस हो। तो आई होप आप लोगों के लिए ये कोर्स बहुत वैल्यूएबल रहेगा और आपको जो ये आज इन्फॉर्मेशन मिली है रिगार्डिंग CUET वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। तो आप क्या करेंगे भाई, इस सेशन को लाइक ज़रूर करिए अगर आपको लगता है कि भाई ये सेशन, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल थी। एंड उन सभी बच्चों के साथ शेयर करिए जो अभी ट्वेल्थ क्लास के अंदर आए हैं Commerce के, और कमेंट करके बताइए कोई अगर आपका डाउट रहता है CUET से रिलेटेड या फिर ट्वेल्थ क्लास में हम कैसे पढ़ने वाले हैं उससे रिलेटेड। ओके, एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं, क्योंकि ये चैनल आपको इतना वैल्यू देता है जो आपके एकेडमिक्स को अच्छा कर सकता है, जो आपकी पर्सनैलिटी को अच्छा कर सकता है और आपको आपका ड्रीम कॉलेज दिला सकता है। ठीक है, तो bye bye, take care and मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, कीप ग्रोइंग।